वेल्कम टू माई यूटिव चैनल आज हम बात करेंगे बेस्ट स्टेपलाइजर फोर इन्वर्टर एसी यह दिखिए यह वीगाड की तरफ से स्टेपलाइजर आता जो की स्पैशली ही इन्वर्टर एसी के लिए डिजाइन दा है इसके जोंसे फीचर्स हैं उसकी बात करें इसमें आपको हाई एंड लो वोल्टेज कट मिलता है आई टी डिएस भी मिलता है और डिस्पले भी मिल जाती है जिए त्री डिजिट डिस्पलिया इसे हम ओपन करके भी दिखाता है आपको चोलो पहले में ओपन कर लूँ यह उन्बोक्सिंग करने के बाद यह स्टैपले बहुत ही बहतरेq का अघर आपको मैं दखाता हों वोल – कैसे लगता है बहुत ही स्टैपलेजेУसर है क्यों पहतरीन मैं कह रहा हूं इसके फ्चर्स के बाद कदर गीद लिक इखो इसमें जोन से फीचर साते हैं वो किसी हो स्टाप लाजर में आपको शाहिद ही मिले सबसे बड़ा इसमें यह सेंसर लगा हुआ इसका यह बैनिफिट है 2 macht कि यह सरे कि यह और जांप पिन्पूसर इसमें सबसे बड़ा प्लुस पॉइंट है कि यह आपको बताएगा कि एस कितने किलो वाट पे चल रहाए और उसने किलो वार्ट कंजियों किया हैै त्वर आर्स में जो आप reset भी कर सकते हो अगर आपने चाख करना मेरे इसी दो आर्च में किन्ने किलोवाट ले रहा और recent क्या ले रहा वो भी बताएगा input light क्या हा रही है वो भी बताएगा output light क्या जा रही है क्या दे रहा है यह करके वो भी आपको show करेगा तो महरत रही है कि अधाथ करेड़ करें सब्सक्राइब को एक है वातव भी आव के लिए यह विय में बैंगी लिए आगी तो में बैन फरक क्या फरक ही है कि जब आपकी लाइट पीछे से कम होगे समझो अभी 220 वॉल्ट आ रही है 220 वॉल्ट आ रही है तो पीछे से एकदम लाइट 220 वॉल्ट होगी तो इसने जब लाइट आपको पूरी करके देनी आ हैं तो वो तीन तीन का स्टैप करके देगा जैसे 220 200 होगी 203 206 206 209 211 ऐसे लाइट अप करनी है दूसरे स्टैप लाइजर ने सीखदा ही 200 से लेके 220 वॉल्ट पे स्टैप अप कर देना क्योंकि वह 200 क्योंकि प्राने से पर चलते नहीं यह कम लैड पर चल जाते हैं किनका स्टाटिंग लोड नहीं होता इससे यह इससे यह कि मारा इंवर्टर इसी DC current पे चलता उसे fluctuation नहीं चाहिए जो उनसा हमारा arm step laser वो उसे fluctuation देता क्योंकि 220 वॉल्ट से सिदा अगर 220 वॉल्ट पे जाएगा तो 20 वॉल्ट का जड़का लगेगा तो वो पे चलता उसे कोई fluctuation की जुरूरत नहीं होती इस टेपलाइजर का यह काम है कि यह 3-3 वॉल्ट का step up देगा जिससे आपके inverter AC की PCB को fluctuation नहीं मिलेगी और आपका AC को कोई दिक्र नहीं होगी क्योंकि हमारे इंडिया में हमें नहीं पता कि पिछे से कितनी light का एकदम high होजे एकदम low होजे तो हमें अपनी PCB सेफ करने के लिए step लेजर लगा लेना चाहिए क्योंकि यह कोई कि अगर वीडियो में कोई चीज नहीं समझ आई तो आप मुझे क्मेंट सेक्शन में क्मेंट करके पूछ सकते हो ओके बाइबाइब